तो दोस्तों फैंटेसी का एक ऐसा चैनल जो आपको कम इन्वेस्ट पे अधिक प्रॉफिट के लिए हमेशा से प्रयास करता है, साथ ही साथ आप लोगों को जीएल पे फोकस करवाता है। तो Domestic Playing11 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये बात करते हैं STR vs REN के बीच जो खेला जाएगा बिग बैश लीग का मुकाबला। बिग बैश लीग देखा जाए तो हम लोगों के लिए काफ़ी शानदार जा रहा था, लेकिन आज एक मुकाबले में हम लोगों को लॉस का सामना करना पड़ा। और वैसे देखा जाए तो एक मुकाबला लॉस हुआ, लेकिन हम लोगों को टेंशन नहीं लेना चाहिए। मुझे भी काफ़ी बुरा लगा क्योंकि सारा मैच तो हम लोग विन नहीं कर सकते, कुछ लॉस भी जाएगा, ऐसा तो होता है। लेकिन कोई बात नहीं, यह मुकाबला हम लोग बेहतर तरीका से विन करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि इन्हीं दोनों के बीच जो मुकाबला कल खेला गया था हम लोगों ने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया था। तो जीएल के लिए काफ़ी बेहतर मैच होगा, वीडियो में डिस्कस करूंगा और काफ़ी मज़ा भी आएगा। लेकिन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ना। अगर यदि मैं डोमेस्टिक मैच कवर करता हूं, यहां तक कि Dream11 लाइनअप आउट नहीं कर पाती है और मैं कहीं ना कहीं से आप लोगों का लाइनअप दे पाता हूं, तो इनके लिए आपको करना क्या होगा, हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको जुड़ना काफ़ी ज़रूरी है। डिस्क्रिप्शन में लिंक के जरिए जुड़ सकते हो या फिर आप सर्च भी कर सकते हो Domestic Playing11। तो दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल उनचास पॉइंट तीन के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेंगे, यहीं पर आपको आकर जुड़ जाना है। इनसे अधिक सब्सक्राइबर वाले, कम सब्सक्राइबर वाले हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे। वो बिल्कुल फेक चैनल है, ओरिजिनल चैनल आपके स्क्रीन के ऊपर। ये स्क्रीनशॉट जो देख रहे हो ये क्वादिर आजम ट्रॉफी का है। हम लोगों को लाइनअप मिल गया था, इनके नतीजा ये रहा कि जिसने एडिट किया काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट भी कर पाया, क्योंकि लोगों का कैप्टन वाइस भी नहीं खेल रहा था। तो दोस्तों जल्दी से हम लोग देख लेते, दोनों टीमों ने आपस में ही एक मुकाबला कल खेला, तो हम लोगों के लिए ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएगी। क्या होने वाला है वो हम लोग देख लेते हैं, क्या हम लोग का कॉम्बिनेशन बनेगा। देखो भाई, बात को यहाँ पर बारीकी से समझना, ये दो स्कोर कार्ड ही हम लोगों के लिए बेहतर होने वाला है, क्योंकि हम ताज़ा तरीन है और वो लास्ट मैच अभी खेला गया और दोनों के बीच खेला गया। यहाँ पर देखो, यहाँ पर मेलबर्न रेनेगेड्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ तिरपन रन बनाए। देखो सेम हार्पर यहाँ पर तैंतीस रन देख रहे हो ना, इनका ग्यारह के स्कोर पे इनका catch drop, sorry stump drop कर दिया था नेल्सन ने, नहीं तो ये काफ़ी सस्ते में आउट हो रहे थे, क्योंकि काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे, गेंद से रन से ज़्यादा गेंदें ले लिए थे और बल्ले पे नहीं आ रहे थे। फिर भी इन्होंने एक जीवनदान मिला और तैंतीस रन की अच्छी पारी खेली। प्लेयर तो ठीक ठाक है, एवरेज है, ओडीआई में ठीक ठाक प्रदर्शन करते हैं। इनके अलावा मैकेंसी हार्वे अच्छा इन्होंने बल्लेबाजी किया, काफ़ी बढ़िया रुक कर खेले और अच्छा खेले, और अर्धशतकीय पारी इन्होंने छप्पन रन की पारी खेली। फ्रेशर एमसी क्रूक की बात की जाए, यहाँ पर देख सकते हो ग्यारह गेंदों पे आठ रन, इनका डोमेस्टिक देखा जाए काफ़ी बढ़िया रहा था। लास्ट सीजन भी ये बिग बैश लीग खेले थे, तो इनको तजुर्बा, इनको आप अवश्य ट्राई कर सकते हो। अगर यदि ऊपरी क्रम पे सेम हार्पर पे रिस्क लेते हो तो फ्रेशर को आप पिक कर सकते हो। जेम्स साइमोर की बात करें, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, डोमेस्टिक रिकॉर्ड इनका काफ़ी बढ़िया, ऑस्ट्रेलिया वनडे कप में भी बढ़िया रिकॉर्ड रहा था। ऐसा प्लेयर है जिसे आप ट्राई कर सकते हो एसएल में भी। इनके अलावा नबी की बात की जाए, काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, लेकिन कितने ओवर गेंदबाजी करेंगे ये कहना मुश्किल है, क्योंकि इनको अगर यदि मार पड़ती है तो एक या दो ही ओवर करके बंद कर देता है, और अगर यदि अच्छी गेंदबाजी करते गए तो चार ओवर भी कंप्लीट कर सकते हैं। तो नबी एक अच्छे प्लेयर है।
Will सुथरलैंड ऑलराउंडर की गिनती में है, लेकिन थोड़ा सा बल्लेबाजी के लिए नीचे आते हैं। लास्ट मैच में इन्होंने दो ओवर की गेंदबाजी किया, चार ओवर की फुल गेंदबाजी करेंगे तो और भी ये असरदार साबित हो सकते हैं। इनके अलावा जे मेरलो की बात की जाए, डोमेस्टिक रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया, ऑस्ट्रेलिया वनडे कप में ये और शतक शतक जड़ रहे थे टेस्ट में भी, लेकिन यहाँ पर उतना इन्हें मौका नहीं मिल रहा है। गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों काफ़ी नीचे और लो कर रहे हैं। अब जब गेंदबाजी किया गया, यहाँ पर देख सकते जी गार्टो ने दो विकेटें ले गए, डेथ ओवर में गेंदबाजी किया, वर्रल ने भी दो विकेटें ले गए, राशिद खान एक विकेटें ले गए, हम लोग का वॉइस था और कैप्टन हम लोगों का था यहाँ पर पीटर सिडल, जिन्होंने तीन विकेटें ले गए। वे सेगर काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, लास्ट सीजन काफ़ी बढ़िया कहर बन पा रहे थे, इस सीजन इनसे तीन ओवर गेंदबाजी किया गया क्योंकि मैथ्यू शॉर्ट से एक ओवर दिया और इन्होंने कारगर साबित होते हुए एक विकेटें भी ले गए। तो यहाँ पर अच्छी थी मैच। इनके अलावा जब लक्ष्य का पीछा करने उतरा, दो रन से हार का सामना करना पड़ा। मैच काफ़ी रोमांचक था, मैं देख रहा था। मैथ्यू शॉर्ट ने अट्ठारह गेंदों पर उनतीस रन जड़े, एक चौके दो छक्के। यहाँ पर वेदरलैंड का यहाँ पर देखो काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, लास्ट सीजन भी बेहतर था, इस सीजन देखो ये आउट किस प्रकार हुए थे, छक्के के लिए गेंद थे, वहाँ पर फील्डर ने उछल कर गेंद को लपक लिया, नहीं तो शानदार छक्का होता, काफ़ी बेहतरीन कैच लिया। तो वेदरलैंड को आप सस्ते में ना लें। दोनों टीमों में सबसे बेस्ट बल्लेबाज देखा जाए तो ये वेदरलैंड ही नजर आते हैं। हैरी निल्सन ठीक ठाक प्लेयर है, तीस पे तीस इन्होंने जड़े, यानी कि अपने तरीका से खेला, ये टीम के लिए घातक साबित नहीं हुए। वेल्स यहाँ पर काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड है, इस पर आपको फोकस करना है, इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया था। लास्ट मैच में मैंने भी इन्हें पिक नहीं किया था, लेकिन काफ़ी बड़ा गलती हो जाएगा, इन्हें हमें पिक करना चाहिए। लेकिन एडिलेड स्ट्राइकर्स की टीम पहले बल्लेबाजी करेगी तो और भी ज़्यादा बेहतर साबित हो सकते हैं। आर गिब्सन यहाँ पर देख सकते हैं, सात गेंदों पे आठ रन और रिटायर हट हो गए थे, जहाँ तक है चोटिल हो गए थे, कुछ इन्हें खिंचाव आया था। डी ड्रू की बात की जाए, ये कोशिश तो पूरा किया, लेकिन न्यू प्लेयर है, जीएल के लिए ही ज़्यादा बेहतर रहेंगे। जी गार्टोन काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी करके आपको दे सकते हैं। गेंदबाजी यहाँ पर देखेंगे तो जहीर खान ने तीन विकेटें ले गए, स्पिनर है चाइना मैन। इनके बारे में मैंने कहा था आप लोगों से कि सेकेंड में स्पिनर ज़्यादा घातक साबित होते हैं, तो इस वजह से स्पिनर को ट्राई करना चाहिए, बहुत सारे लोग ट्राई किए थे। यहाँ पर सुथरलैंड से दो ही ओवर कराया गया, लेकिन काफ़ी बढ़िया इन्होंने गेंदबाजी किया। जिस तरह से गार्डन को इन्होंने बोल्ड किया था, देखकर मजा आ गया था, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी था। जेम्स पैटिंसन काफ़ी बढ़िया, एक ही विकेट ले गया, लेकिन इस पर आपको फोकस करना है। लेकिन कैप्टन वॉइस के लिए सबसे बेस्ट गेंदबाज कौन हो सकता है? केन रिचर्डसन। अगर यदि इनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो हमारा कैप्टन होगा केन रिचर्डसन, और अगर यदि पीटर सीडल की टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो पीटर सीडल फिर से मैं बनाऊंगा। लेकिन केन रिचर्डसन को आपको सस्ते में नहीं लेना है, डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं, लास्ट सीजन भी जाकर उठा लो, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, तो काफ़ी बढ़िया पिक हो सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग देखते हैं टीम क्या होने वाला है। इनके अलावा इन लोगों का करियर रिकॉर्ड देखेंगे तो वो ज़्यादा मायने नहीं है, मुझे बफरिंग लगता है, सही नहीं लगता। जो हकीकत है, जो हाल फिलहाल में वो रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है। इनके अलावा सारे प्लेयर को तो हम लोग जानते हैं, ऑस्ट्रेलिया वनडे कप में भी खेले हैं। इनके अलावा टेस्ट जो हो रहा था शेफील्ड शील्ड ट्रॉफी, उसमें भी हम लोग ने इन लोगों को देखा, तो ज़्यादा हम लोगों को देखने की जरूरत नहीं, ज़रूरत है कॉम्बिनेशन ट्राई करने का।
तो दोस्तों कॉम्बिनेशन ट्राई करेंगे। इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूं। तो इस वजह से हमारे चैनल को बिल्कुल आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। इनके अलावा कोई प्रॉब्लम हो तो हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, अगर यदि यहाँ पर STR की टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो हमारा ये टीम हो सकता है। अब आप कह रहे होंगे कि केन रिचर्डसन को भैया आप बोल रहे थे कैप्टन ट्राई करने के लिए और आप यहाँ पर पिक नहीं किए हो, तो देखो मोहम्मद नबी की जगह मैं केन रिचर्डसन को ले सकता हूँ। अगर यदि केन रिचर्डसन पहले गेंदबाजी करेगा तो मैं सीधे तौर पर उन्हें कैप्टन दे दूंगा और नहीं तो अपने टीम पे भी पिक नहीं करूँगा। ये हमारा कॉम्बिनेशन होता है। तो यहाँ पर नबी की जगह आप चाहो तो ले सकते हो या फिर will Sutherland की जगह भी आप ले सकते हो आसानी से, कोई बात नहीं। यहीं अगर यदि देखो यहाँ पर ध्यान से देखना, अगर यदि यहाँ पर जे वेदरलैंड और मैथ्यू शॉर्ट ओपन आते तो इन दोनों को भी कैप्टन वाइस आप दे सकते हो। लेकिन जे वेदरलैंड की टीम अगर यदि पहले बल्लेबाजी करेगी तो क्या करना है देखो बताते हैं। यहाँ पर दो गेंदबाज कम करना है इनका, जी गार्टोन और डी वोरल के जगह यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज लेंगे, किनको, जे वेल्स को यहाँ पर हम लोग पिक कर लेंगे और इनके एक बल्लेबाज यहाँ पर हटा देंगे। मैं यहाँ पर बता, जे सैमोर को यहाँ पर हटा के मैं ले लूँगा यहाँ पर जे वेल्स का, क्योंकि STR की टीम पहले क्या करेगी, बल्लेबाजी करेगी, तो एक एक्स्ट्रा मैं वहाँ पर ले लूँगा बल्लेबाज और यहाँ पर इनके एक एक्स्ट्रा गेंदबाज ले लूँगा केन रिचर्डसन और यहाँ पर जेम्स पैटिंसन को। तो ये टीम हो जाएगी जब केन रिचर्डसन की टीम पहले गेंदबाजी करेगी। ऐसे स्थिति में हमारा कैप्टन होगा केन रिचर्डसन और वॉइस हमारा राशिद होगा। अब अगर यदि पीटर सीडल की टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो सेम टीम रहेगी। यहाँ पर मैं जो अभी बताया केन रिचर्डसन और जेम्स पैटिंसन को हटाकर गार्टोन और वर्रल को ले लूंगा और कैप्टन हमारा हो जाएगा पीटर सीडल। यानी कि टॉस पे डिपेंड करेगा कैप्टन के रिचर्डसन होगा या फिर पीटर सीडल, और वॉइस हमारा राशिद ही रहने वाला है। अब देखोगे बिग बैश लीग में एक दो ऐसे बल्लेबाज है जो बड़ी पारी खेल रहे हैं, नहीं तो ज़्यादातर विकेटें गिर रहे हैं, विकेट ज़्यादा से ज़्यादा मिल रहे हैं, तो आपको गेंदबाज के ऊपर ही कैप्टन वाइस जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि किन्हीं गेंदबाज को कैप्टन वाइस बनाए वो इस बार पॉइंट नहीं दिया, तो ये मत सोचना कि ज़िंदगी में और कभी नहीं बनाऊंगा गेंदबाज को एक भी पॉइंट नहीं दिया। डरो मत, गेंदबाज को फिर से आप दो, बेहतर गेंदबाज है जो डेथ ओवर में गेंदबाजी करता है, जो स्पिन बेहतर गेंदबाजी कर पाता है, उन लोग को दो, काफ़ी बेहतर रैंक आपका आएगा। तो दोस्तों ये टीम आप सेव करके रखो, लाइनअप के बाद जो भी आएगा, लेकिन ऐसे मैच में आपको एक से अधिक टीम ट्राई बिल्कुल करना चाहिए। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ अपने Telegram channel domestic playing 11 पे।